हेलो एबरीवन, कैसे हो आप सब, हम सब तो बिल्कुल ठीक हैं और उमीद करती हूँ कि आप सब भी बिल्कुल अच्छे होंगे और बहुत खुश होंगे आप सभी का आपके अपने चैनल SK BOOL STORE में बहुत बहुत स्वागत है तो फ्रेंस सब से पहले आप सभी को मेरी राम राम आप सभी के लिए परम पिता परमात्मा से प्रात्ना करती हूँ कि परमात्मा आप सभी को अच्छी सेहत बखसे आप सभी की सारी मनों कामनाएं पूरी हो जाएं और आप सभी के घरों में खुशिया ही खुशिया है तो फ्रेंटसे आज फिर से मैं आप सभी के लिए ओस्वाल कम्पनी की तीन प्लाई वाली सिंगल धागे में प्लेन उन लेकर आई हूँ ये उन आपकी पारसमनी के नाम से आएगी ये देखिए इस तरह से ये ओस्वाल कम्पनी की पारसमनी बोल है और मैंसे आपको ये भी दिखा देती हूँ ये देखिए ये तीन प्लाई में सिंगल धागे वाली उन है एक होती है तीन तार वाली तीन प्लाई बट ये तीन प्लाई सिंगल धागे वाली है अब किसी किसी को ये वाली उन पसंद होती, किसी किसी को 2-5 तार वाली होती है तो कुछ बेनों की यही डिमार्ठी की आप बॉल को उपन करके दिखाया करो कि उन कैसी है तो इसलिए मैं आप हर वीडियो में एक बॉल को निकालके उपन करके दिखा देती हूं तो ये इस तरह से सिंगल धागे वाली उन है ओरिजनल ओस्वाल कमपनी की उन है उन पे रुवा नहीं आएगा कलर फैड नहीं होगा आपका बनाया वुआ प्रोजेक्ट स्रिंक नहीं होगा बेस्ट क्वाल्टी की उन है कहीं से कोई शिकायत इसमें नहीं आएगे अगर आप मेरे से ये उन लेना चाहते हो और न्यू जुडे हो तो सबसे पहले तो स्क्रीन पर जो मेरा वर्टसप नंबर चल रहा है इसे आप सुसमा को आड के नाम से अपने फोन में शेव कर लीचिए और जो बहने ड्यू झुडी है उनसे मैं हाथ जोड कर रिक्वेस्ट करती हूँ कि बहनो प्लीज फोन कोल या वीडियो कोल मत किया करो आप वीडियो को पूरा देखा करो एक-एक बात मैं वीडियो में बताती हूँ अगर आप वीडियो को ध्यां से देखोगे तो आपको order करना आ जाएगा फोन करने से कोई फाइदा नहीं होता है और अगर माले आपको WhatsApp भी नहीं करना आता है या कुछ नहीं करना आता है तो घर में किसी और से करवा लीजिए तो ये हो गया है अब मैं आपको थोड़ी सी जरूरी बाते बता देती हूँ सबसे पहले तो आता है पेमेंट का क्योंकि कुछ बहने सारा हिसाब किताब जब अब WhatsApp पर जोड़ देती हो तो फिर से कहने लगती है कि हमें COD चाहिए थी इसलिए हमने order किया था तो देगे COD मेरे पास एवलेबल नहीं है ये सुवीधा मेरे पास नहीं है पेमेंट आपको पहले करनी पड़ेगी फॉन पे, गूगल पे, नेट बैंकिंग, पेटियम जो भी सुवीधा आपकी पास हो जैसे आप कर सकते हो वैसे पेमेंट पहले कर दीजिए आपका address प्रोपर होना चाहिए चाहिए आप किसी गाउं में हो सहर में हो, कसबे में हो कहीं से भी हो आपका जो address हो वो बिल्कुल complete होना चाहिए पारसल आपके घर तक आ जाएगा अब आती है इसमें shipping charge की बारी shipping charge में ये है अगर आपका पारसल बाई रोड जाता है जैसे की हरियाना, पंजाब, यूपी, राजस्थान, हिमाचल परदेश में कुछ जगे ऐसी हैं जहां पर बाई एर जाता है ज़्यादा तर बाई रोड ही जाता है पंजाब है, दिल्ली है, नोईडा है मितलब ऐसी जगे जहां जाता है वहाँ का shipping charge आपका लगेगा 500 गराम से लेगर 800 गराम तक उन का 50 रुपे क्योंकि उसमें 100 रुपे shipping charge लगता है तो 100 में से 50 मेरा है और 50 आपका है और जैसे की मालिया आपका parcel जाता है बाई एयर जैसे की महराष्टर है, गुजरात है, बिहार है करनाटक है, मिघाले है, मनीपूर है, ओडिशा है, असाम है ऐसी ऐसी जगे से जहां से वेस्ट बंगाल है, ऐसी जगे से उड़ राती हैं तमिलनाडू से तो ये सारा बाई एयर जाता है जम्मू कस्मीर सब जगे, तो जम्मू कस्मीर का 500 ग्राम से लेकर जो भी बाई एयर जाएगा, 500 ग्राम से लेकर 800 ग्राम तक का सीपिंग चार्ज लगता 140 रुपे, तो 140 में से 70 आपका और 70 मेरा तो ये हो गया है सीपिंग चार्ज, इससे जादा आप उन लोगे तो उसमें भी जो लगेगा उसमें आधा मेरा और आधा आपका और ये तीन प्लाई वाली प्लेन सिंगल उन है इसमें आज मैं आपको 8 कलर दिखाऊंगी आपको जो भी वीडियो से कलर पसंद आता है जितने ग्राम आपको उन लेनी है कलर का स्क्रेंशोट ले लिजिए जितने ग्राम उन लेनी है वो लिखिएगा शेड नमबर में आपको बोल के दिखाऊंगी वो शेड नमबर 7 में लिख दिजिएगा प्राइज है इसका 100 ग्राम उन का 110 रुपे 1100 रुपे किलो की ये उन है एक बोल 110 रुपे का यहां कोने में मैंने स्टार्टिंग से ही डाल दिया है ताकि आप रेट को अच्छे से समझ सकोए अब मैं आपको इसके कलर दिखाती हूँ शेड नमबर के साथ तो ये देखीगा ये है आपका रॉयल ब्लू कलर जैसा कलर आपको दिख रहा है न प्रॉप पर बिल्कुल वैसा ही कलर आएगा कलर में कोई परक नहीं आएगा बूल में बहुत अच्छी साइनिंग है बहुत बड़ी अक्वालिटी की उन है आप प्रोजेक्ट बनाओगे न बहुत सुंदर बनेगा उन खराब नहीं होगी प्रोजेक्ट खराब नहीं होगा आपका शेड नमबर है इसकी 40 यानी 40 शेड नमबर 40 यानी 40 रोयल ब्लू कलर तो ये देख लिजिए अगर आप ये कलर लेना चाहते हो मैं आपको दिखाती हूँ दूसरा कलर जैसे कि आपको जैन्ट स्वेटर बनानी है फूल बाजू या हाब बाजू या जैसे कि आपको थोड़ी सी ओल्ड लेडीज के लिए कोई कारडिगन जैकेट बनाना है उनको थोड़े डारक कलर उन पर अच्छे लगते हैं तो ये देख लीजिएगा बहुत ही प्यारा सा है चोकलेट कलर ये देखो जैसा दीकर आना वैसा ही आएगा कलर इतना सुन्दर है बहुत सुन्दर बड़े बुजरकों के लिए या जैन्ट के लिए तो बहुत ही प्यारा सा कलर है एक और भी आया हुआ है वो इससे अलग है बट ये थोड़ा light में है वो थोड़ा dark में है वो next वीडियो में आप सब को दिखाऊंगे तो shade number 3 है अगर आपको ये color पसंद है आप लेना चाहते हो तो इसका screenshot ले लीजिएगा shade number 3 यानी 3 तो ठीक है जी दो color हो गए है अब मैं आपको इसका तीसरा color दिखाती हूँ ये देखिएगा बहुत ही प्यारा सा color है बहुत ही सुन्दर है डारक पीच कह लीजिए या आप अपने हिसाब से कोई भी इसको नाम दे लीजिए क्योंकि color आपको जैसा दिकराना बिल् shade number 71 ये देख लिजिए बहुत प्यारा color है shade number 71 है यानी 71 है बहुत सुन्दर है जैंट्स लैडिज बच्चों के लिए किसी के लिए भी बना ये सब के लिए perfect color है बहुत प्यारा है shade number 71 यानी 71 तो तीन color हो गए है अब मैं आपको चोथा color दिखाती हूँ sky color देखे sky में भी shade बहुत सारी होती है एक मैंने कल की वीडियो में दिखाई जैसे एक आज की वीडियो में दिखा रहे हूँ तो ये अलग-अलग shade है ये देख लिजिए बहुत ही प्यारा सा color है और shade number 14 shade number 14 shade number 14 shade number 14 और ये देखे sky color कितना प्यारा color है चाहे आप छोटे बच्चों के लिए बन बनाईए अपने लिए बनाईए इतना प्यारा color है बहुत सुन्दर जचेगा जैसा दिख रहा है बिल्कुल प्रॉपर वैसा ही color आएगा तो ये हो गई है चार color अब मैं आपको इसको पांच मां color दिखाती हूँ बिस्कुट color ये देखेगा कितना प्यारा color है बिस्कुट color है और ये देखेगे जैंड लेडी सभी के लिए बहुत सुन्दर सा color है बहुत प्यारा है ये कितना अच्छा लग रहा है देख लिजेगा शेड नंबर है अठारा नहीं सत्रा सोरी सत्रा ये शेड नंबर 17 यानि सत्रा ये आप जरूर नोट कर लिजेगा क्योंकि शेड शेड नंबर के बिना कुछ color मिलते जुलते होते हैं अब इसी के मिलता जुलता एक color हो रहाएगा वो भी मैं आपको नेक्स वीडियो में दिखाऊंगे तो इसके लिए मैं शेड नंबर 17 यानि 17 ठीक है ये पांच color हो गई है अब मैं आपको छटा color दिखाती हूं ये देख शेड नंबर है और इसकी जो शेड नंबर है वो है 42 शेड नंबर 42 यानि 42 शेड नंबर 42 अगर आपको ये color पसंद है तो आप इसका screenshot ले लिजे और मुझे WhatsApp पर भेज दीजे बहुत ही प्यारा सा color है बहुत ही सुन्दर है जल्दी से order कीजिए कहीं है सानाओ की stock out हो जाए दोबारा कब आएगा कब ने आएगा ये कुछ पता नहीं चलता है इसलिए आप फटा फट जो भी color पसंद आता है उसका screenshot लीजिए और order पूरा कर लीजिएगा ये हो गई है आपके 6 color अब मैं आपको सात मा color दिखाती हूँ पिस्ता color ये देखिए कितना सुन्दर है पिस् 74 यानि 74 शेड नंबर 74 यानि 74 ये देखिए 74 यानि 74 ये देखो पिस्ता color है बहुत प्यारा color है बहुत चाहिए आप किसी के लिए भी बनाएए एक दम बहुत अच्छा जचेगा ये color हो गया है आपका फिस्ता 74 यानि 74 ठीका जी सात color हो गये हैं अब देखिए ये एक और ग क्योंकि shade number के बिना कुछ color light है dark है light dark का जो आता है ना अंतर उसमें फरक पड़ता है इसलिए आप shade number 7 में लिखा करो तो ये है गाजरी color और shade है इसकी 76 76 shade number 76 गाजरी color देखो कितना प्यारा color और जो दिखा है ना आपको वीडियो proper color है बिलकुल एक दम सेम टू सेम बहुत सुंदर है ना dark है ना light है बहुत प्यारा color है shade number है आपकी 76 याने 76 तो फ्रेंड से आज की इस वीडियो में मैंने आप सबको ये 8 color दिखाए हैं अगर आपको इन में से कोई भी color पसंद आता है तो उसका screenshot लेकर WhatsApp पर भेज दीजिए अगर आज का collection आप सबको पसंद आया हो तो वीडियो को like कर दीजिए ज्यादा से ज्यादा आपने friend circle में से share कर दीजिए और नए हो तो channel को subscribe करके bell icon पर all press कर दीजिए ताकि जितनी भी वीडियो में डालू सभी के notification आपको सबसे पहले मिल जाए और आप वीडियो सारी आसानी से देख सको तो आज की इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार राधा स्वामी राधे राधे जै शरी राधे बाई बाई खुश रहिए और आप सब अपना अपना ध्यान रखिए